हेलो गुड मॉर्निंग फ्रेंड स्वागत आपका मेरे चैनल इंडियन ब्लॉगर खुजबू में मैं हो गई हूँ रेड़ी सूट उठ पहन कर एक तम मैं आज जाने वाली हूँ गुरद्वारा घुमने के लिए मज़ा है था चलिए आप लोगों को भी गुरुद्वारा घुमा के आती हूँ इधर कार की जो है पहले धुलाईया होरी जो है पुरा धुल गया अच्छे से अब हम लोग चले घूमने अरी नेवला था मेरे घर के पास भी बहुत निकलता है यहां का यह सब एरिया देखके कितना अच्छा लगता ना पहाड़ पहाड़ उपर से पुरा बादल किता मस्ट लग रहा फोन में कि अच्छाओ से अच्सेवले लिए दिक वे लगता है झाल झाल यह जो सीन है यह सीन मुझे बहुत ही जादा खुबशूरत लगा मैं आसा करती हूँ कि आप लोगों को भी यह सीन जो है बहुत ही जादा सुन्दर लग रहा होगा आप देखो मतलब चारू तरफ हर्याली उपर नेला खुला हुआ आस्मान यह सीन देखके किसी का भी जो है मूट बहुत जादा फ्रेश और अच्छा हो जाएगा मैं मैंने तो यह सीन देखे बहुत जादा इंजॉय किया आप लोग भी इंजॉय करो यह सारे सीन देखकर बहला कोब भी बहुत जाते हम एंजॉर को जार अच्छा थे सीन मैं पहुँच चुकी हूँ हरीपूर गुरुद्वारा और आप यहां का सीन देखिए यहां का नजारा देखिए कितना जाधा सुन्दर है दूर दूर तक पूरा पहाड़ी इलाका पूरा ग्रीन ग्रीन नेचर बहुत सुन्दर है मुझे थो थोड़ा आगे जाने में डर लग रहा है लेकिन आप देखो बहुत सुन्दर है बहुत अभी गुरुद्वारा का जो है मुख्य द्वार बंद है तो जब वो खुलेगा तो जाकर दर्सन करेंगे प्रशाद ले लिये हैं आप लोगों को यह नजारा क्या सा लगा प्लीज कॉमेंट सिक्सन में कॉमेंट करके बताईएगा और मेरे चै करना बिल्कुल भी मत भूलिये क्योंकि इंस्टाग्राम पर मैं बहुत जादा मस्ती करती हूं तो देखो कितना जादा बंदमाशी कर रहा है कि आप कि अच्छों पटर्फलाई बिचारा का पंख जो है कट गया है ठिक से उड़ नहीं पारी गुरुद्वारा में दर्सन बहुत अच्छी तरीके से हो गए लेकिन अंदर जो है फोटोग्राफी एकदम एकदम सक्त मना था तो मैं अंदर का कुछ भी वीडियो पना नहीं पाई हूँ अभी जस्ट पीपल के पेड़ के नीच्छे बैट के अराम कर लिए हो जूली सीजर जो है मेरे साथ साथ चल रही है आज़ो अब चलो रूम में जाती हूँ चेंज बेंच कर लेती हूँ बड़ो जोड़ो की तो मैं अपना आज का यह अपना छोटा सा ब्लॉग यहीं पर खतम करती हूँ मिलती है आपसे किसी और एक इंट्रस्टिंग ब्लॉग के साथ तब तक आप बने रहें मेरे यूट्यूब चैनल इंडिन ब्लॉग और खुस्बू के साथ और मेरे वीडियो को भर-भर के ब्लॉग!